Welcome to Hollywood narrator. तो आज की हमारी मूवी है the lamb. ये कहानी एक ऐसे बाप की है जो अपनी ही बेटी को प्रेग्नेंट कर देता है। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि एक चर्च का पुजारी है, उसके साथ कई महिलाएं हैं जो एक डिनर टेबल पे डिनर कर रहे होते हैं। वहाँ पर दो प्रकार की महिलाएं हैं, एक वो जिन्होंने रेड कलर की ड्रेस पहनी है और एक वो जिन्होंने ब्लू कलर की ड्रेस पहनी है। रेड वाली उस पुजारी की बीवियां हैं और ब्लू वाली उस पुजारी की बेटियां। ये सभी समाज से निकाली गई औरतें हैं जिसे पुजारी ने अपने पास शरण दी है। लेकिन उस पुजारी के कुछ अपने ही रूल थे। रूल नंबर वन, उस ग्रुप में केवल लड़कियां ही होंगी। रूल नंबर टू, अगर किसी की तबीयत खराब होती है या किसी को पीरियड आता है तो पुजारी उसको कुछ दिनों के लिए ग्रुप से बाहर कर देता है। और कुछ दिनों पहले पुजारी की ग्रुप से दो लड़कियां बाहर निकाली गई थीं। पहली वो जिसकी तबीयत खराब हो गई थी, दूसरी वो जो उसकी बात नहीं मानती थी। अगले सीन में हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम शीला है और वो नोटिस करती है कि उसको पीरियड आया है और ये देख के वो डर जाती है और घबरा कर चिल्लाती है और डर के मारे वो एक भेड़ के बच्चे को भी जान से मार देती है। वापस आकर शीला किसी से बात नहीं करती और वो पुजारी से कहती है कि भेड़ के बच्चे को किसी जानवर ने मार दिया होगा और पुजारी भी उसकी बात मान जाता है क्योंकि वो सभी लड़कियों में से शीला को ही सबसे ज़्यादा प्यार करता था। अगले सीन में हम देखते हैं कि पुजारी पुलिस वालों से बात कर रहा है और पुलिस वाले कहते हैं कि आपको ये जंगल छोड़ के जाना पड़ेगा क्योंकि जंगल में रहना इलीगल है। यही बात पुजारी सभी लड़कियों को बताता है। ये बात सुन के सभी लड़कियां खुश हो जाती हैं क्योंकि वो भी जंगल से बाहर जाना चाहती थीं। लेकिन हम देखते हैं कि शीला इस बात से खुश नहीं थी क्योंकि उसको जंगल में रहना बहुत पसंद था और वो पीरियड के कारण भी परेशान थी। अगले सीन में हम देखते हैं कि सब लोग अपने सामान को पैक करके जंगल से बाहर निकलने लगते हैं और रास्ते में जब अंधेरा हो जाता है तो वहाँ उन्हें एक घर दिखता है। सब लोग उस घर में रुकना चाहते थे लेकिन पुजारी उन सबको मना कर देता है और उस घर के पास जंगल में ही वो कैंप लगा देता है। लेकिन तभी शीला की एक सिस्टर उसके पास आती है और कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हारा पीरियड चल रहा है और ये बात वो बाकी लोगों को भी बता देती है, जिसके वजह से शीला को ग्रुप के बाहर निकाल दिया जाता है। अब शीला और सारा दोनों लड़कियां ग्रुप से बाहर थी। तभी शीला सारा से कहती है, पुजारी तुम्हें हमेशा ग्रुप के बाहर रखता है, तुम यहाँ से भाग क्यों नहीं जाती? तो सारा कहती है कि मैं भाग कर कहाँ जाऊँगी, मेरा बाहर कोई नहीं है, इसलिए मुझे मजबूरी में पुजारी के साथ रहना पड़ता है। लेकिन पुजारी कोई अच्छा आदमी नहीं है। सारा शीला को बताती है कि तुम्हारी माँ की मौत भी पुजारी के कारण हुई थी, क्योंकि तुम्हारी माँ बीमार थी और पुजारी उसका इलाज नहीं करवाता था। आगे हम देखते हैं कि शीला अब पुजारी से नफरत करने लगी है और उसे देखकर उसको बहुत गुस्सा आता है। तभी रास्ते में चलते वक्त एक लड़की को लेबर पेन शुरू हो जाता है, क्योंकि वो लड़की प्रेग्नेंट थी और पुजारी के ऑर्डर पे उसका डिलीवरी वहीं पर करवाया जाता है। पुजारी उस बच्चे को उठाकर सारा को दे देता है, क्योंकि वो लड़का था और ग्रुप में कोई लड़का नहीं रह सकता। आगे हम देखते हैं कि एक लड़की पुजारी को सलाह देती है कि हमें पानी के पास कैंप लगाना चाहिए, जिससे पुजारी को बहुत गुस्सा आता है और वो उस लड़की को बहुत मारता है, क्योंकि पुजारी को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि उसकी जगह कोई किसी को रास्ता दिखाए। पुजारी उस लड़की को बहुत मारता है, जिसके बाद सभी को पुजारी के ऊपर बहुत गुस्सा आता है, लेकिन कोई कुछ कर नहीं पाता। आगे हम देखते हैं कि वो सभी जहां जाना चाहते थे वहां पहुंच चुके हैं और जब सुबह होती है तो सभी लड़कियां पुजारी के पास आती हैं और पूछती हैं कि हम सबकी माँ कहाँ चली गई। तो पुजारी उनसे कहता है कि मैंने सबको जन्नत पहुंचा दिया है। दरअसल पुजारी उन सभी की माँओं को पानी में डुबो के मार देता है और ये काम वो बहुत समय से करता आ रहा था। उसके बाद पुजारी शीला को अपने पास बुलाता है और उससे कहता है कि अब तुम सभी मेरी पत्नियां हो और शीला तुम मेरी सबसे खास पत्नी बनोगी। तो शीला उस बात के लिए मना कर देती है। तभी पुजारी शीला को एक थप्पड़ मार देता है और गुस्से में शीला भी उस पुजारी को थप्पड़ मार देती है। ये देखकर बाकी लड़कियों का भी हौसला बुलंद हो जाता है और वो सब मिलके पुजारी पर अटैक करती हैं और उसको भी पानी में डुबोकर उसी तरह से मार देती हैं जैसे उसने उनकी माओ को मारा होता है। आगे हम देखते हैं कि वहाँ पर पुलिस आती है और पुलिस देखती है कि नदी के पास बहुत सारी लाशें पड़ी हुई हैं जो कि पुजारी की बीवियों की थी और साथ में पुजारी की भी लाश पड़ी होती है, लेकिन पुजारी के सर पर सींग लगा होता है। दरअसल वो लड़कियां उसके सर पर सींग लगा देती हैं और ये दर्शाती हैं कि पुजारी एक हैवान था। इसी के साथ ये मूवी भी ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ना प्लीज़ यारो। मैं बहुत मेहनत करता हूँ लेकिन आज तक सक्सेस नहीं हुआ और मुझे आप सबका सपोर्ट चाहिए, सो प्लीज़ सब्सक्राइब मी।